कपिल शर्मा शो में ऐसा पहली बार होगा जब एक ही परिवार की तीन पीड़ी एक साथ आएंगी इस विकेंड दे लीजेंड धरमेंद्र उनके बेटे सनी देवल और पोते करन देवल एक साथ कपिल के शो में आ रहे हैं ये एपिसोड अपने आप में इतिहास रचने जा रहा है सलीम खान और सलमान खान वाले एपिसोड के बाद ये साल का दूसरा सबसे बड़ा एपिसोड है इस दोरान धरमेंद्र वो किस्सा भी शेयर करेंगे जब उन्होंने शराब के नशे में डारेक्टर हरिकेश मुखर जी को पूरी रात नहीं सोने दिया था दरसल ये बात साल 1971 से पहले की है हरिकेश और धरमेंद्र की मुलाकात प्लेन में हुई पूरे रास्ते हरिकेश ने आनन्द फिल्म की कहानी धरमेंद्र को सुनाई लेकिन उसके बाद उन्होंने इस रोल के लिए राजेश खन्ना को साइन कर लिया जब ये बात धरमेंद्र को पता चली तो उन्होंने गुस्से में खूब शराप पी इसके बाद धर्मेंदर ने हरीकेश को फोन कर कहा तुमने कहानी मुझे सुनाई और फिल्म राजेश को दे दी उधर से हरीकेश ने कहा धर्मेंदर सोजा यार बहुत रात हो गई है फिर आदे घंटे बाद धर्मेंद्र ने हरकेश को फिर फोन किया और कहा तुने मेरी जगा उसे कैसे साइन कर लिया हरकेश ने फिर उन्हें समझा बुजा कर फोन करड़ा धर्मेंद्र उसके बाद पूरी रात उन्हें फोन कर तंग करते रहे सुबा हरिकेश ने धर्मेंद के घर जाकर उनसे हाथ जोड़ कर माफी मागी धर्मेंद ने एक किस्सा कपल शर्मा शो पर शेयर किया ऐसे ही बहुत सारे मज़ेदार किस्से आपको इस वीकेंड कपल के शो में सुनने को मिलेंगे फिलहाल इस वीकेंड का कीजिए इंतजार और जादा अपडेट्स के लिए हमाई जनल को सब्सक्राइब कीजिए